Hello everyone, welcome to my channel HiFiEducator. So student, आज हम आपको बताने वाले हैं Soil science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं Soil science के most important question. So guys, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कैल्शियम साइनामाइड में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है। तो कैल्शियम साइनामाइड में नाइट्रोजन की जो प्रतिशत मात्रा होती है वो 21 होती है, मतलब कि 21% होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि शुगर बीट संकेतक पौधा है। तो शुगर बीट जो संकेतक पौधा होता है वो होता है सोडियम का। किसका? सोडियम का होता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि जिंक सल्फेट मोनोहाइड्रेट में जिंक की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है। तो जिंक सल्फेट मोनोहाइड्रेट में जिंक की जो प्रतिशत मात्रा होती है वो 35% मतलब कि 35% होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे यही कहूंगा कि चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसमें पूछा जाता है सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बोरेक्स जिसे कहा जाता है सुहागा में बोरान की मात्रा होती है। तो इसमें बोरान की जो मात्रा होती है वो होती है ग्यारह percent. So guys next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि व्हाइट एल्कली सॉइल है। तो व्हाइट एल्कली सॉइल जो होता है वो होता है सेलीन सॉइल। क्या होता है? सेलीन सॉइल होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि फादर ऑफ पेडोलॉजी, तो फादर ऑफ पेडोलॉजी कौन है? वीबी डोक्चू जो होते हैं वो फादर ऑफ पेडोलॉजी है। पेडोलॉजी मतलब होता है मृदा विज्ञान, ये ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पोटेशियम सल्फेट में सल्फर का प्रतिशत मात्रा बताइए। तो प्रतिशत मात्रा जो होता है पोटेशियम सल्फेट में सत्रह परसेंट होता है सल्फर की मात्रा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें पूछा जाता है कि किस ऑयल केक में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है। तो ग्राउंड नट के ऑयल केक में क्या पाया जाता है? सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है मूंगफली के केक में। मतलब मूंगफली को जब पेरा जाता है तो उसमें से तेल अलग निकलता है और खरी जिसे कहते हैं वो अलग निकलता है, उसी को कहा जाता है ground nut cake. So guys next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किस मिट्टी पूछा जाता है कि बताइए कि किस मिट्टी में फसल के लिए जिंक की उपलब्धता अधिक होनी चाहिए। तो बता दें आपको एसिडिक सॉइल में क्या होना चाहिए कि जिंक की उपलब्धता अधिक होना चाहिए। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि अमोनियम सल्फेट में सल्फर की प्रतिशतता कितनी है। तो अमोनियम सल्फेट में सल्फर की जो प्रतिशत मात्रा होती है वो 24 होती है, मतलब कि 24% होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलते हैं, जिसमें पूछा जाता है कि मृदा वायु में नाइट्रोजन सांद्रण है, तो 78% मृदा वायु में नाइट्रोजन का सांद्रण रहता है। ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन हर बार पेपर में पूछे जाते हैं, इसलिए video को स्किप मत करिएगा, क्वेश्चन को नोट करिएगा और या तो डाउनलोड कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि सॉइल में सिलिका का प्रतिशत मात्रा होती है, तो एवरेज में बताना है, क्योंकि पेपर में एवरेज में पूछा जाता है, ऐसे लिख दिएगा पेपर, लेकिन आपको एवरेज में बताना है, क्योंकि सॉइल बहुत प्रकार की होती है, एक सिलिका बहुत ज़्यादा जिसमें रहती है उसमें भी वो भी सॉइल होती है। तो ध्यान दीजिएगा सॉइल में अगर सिलिका का प्रतिशत पूछ रहा है तो एवरेज में बताइए आप, तो एवरेज में कितना होता है, 27% होता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, तो ह्यूमस में क्या होती है, विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कौन से तत्व की अधिकता सॉइल में अधिक होती है, तो ओ टू, ओ टू है ना, सॉरी ऐसे लिखा है क्योंकि लिखा नहीं पा रहा था तो ऐसे लिखा है, तो ओ टू की मात्रा सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि अधिकतम जल धारण की क्षमता रखने वाला मृदा, तो अधिकतम जल धारण क्षमता रखने वाला जो मृदा होता है वो क्ले लोम मृदा होता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि नाइट्रिफिकेशन के लिए ऑप्टिमम पीएच कितनी होनी चाहिए, तो 8.5 होना चाहिए, मतलब 8.5 होना चाहिए। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि किस उर्वरक में आग लगने का खतरा रहता है, तो वो उर्वरक है अमोनियम नाइट्रेट। ये हर बार रिपीटेड है, इसलिए बहुत ध्यान से पढ़िएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उससे पहले यही कहेंगे कि अगर आपको video पसंद आ रहा है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और लाइक जरूर करें। सो गाइस पूछा जाता है कि बताइए कि chemical formula of single super phosphate, तो इसका केमिकल फार्मूला होता है C A S T U S two P O four होता है, मतलब ऐसे होता है सी ए हो गया, फिर उसके बाद एच टू होता है, फिर उसके बाद पी, फिर उसके बाद ओ, फिर फोर, ऐसे नीचे की तरफ रहता है। ये टाइपिंग की वजह से ऐसा लिखा गया है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि डीएपी में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है, तो डीएपी में जो फास्फोरस की मात्रा होती है वो 20% होती है।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पीट सॉइल कैसी होती है। तो पीट सॉइल होता है ब्लैक, हैवी एंड एसिडिक होता है। ब्लैक होता है, कलर होता है उसका, हैवी होता है, भारी होता है एंड एसिडिक होता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि हिल सॉइल, पहाड़ी सॉइल जनरली होती है, तो वो होती है एसिडिक टाइप की। क्या होती है? एसिडिक टाइप की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कॉटन में क्रिंकल लीफ का कारण है। तो कॉटन में क्रिंकल लीफ का क्या कारण होता है? मैग्नीशियम टॉक्सिटी होता है, एमएन टॉक्सिटी उसमें अधिक रहती है, इसी की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पौधों में प्रतिरोधकता किस तत्व की वजह से बनता है। तो पौधों में प्रतिरोधकता फास्फोरस की वजह से बनता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि पौधों को तुरंत एनर्जी किस तत्व से मिलती है। तो पौधों को तुरंत एनर्जी फास्फोरस तत्व से मिलती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सॉइल का पीएच मान किस मौसम में बढ़ता है। तो सॉइल का पीएच मान विंटर मतलब कि जाड़ा में बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि one ton is equal to KG में बताना है, तो 907 होता है। एक टन में केजी कितना होता है? तो 907 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि one bushel is equal to, bushel को बीयू से दर्शाया जाता है तो होता है पैंतीस दशमलव दो चार लीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि फील्ड प्लॉट टेक्निक जो होता है उसके पिता कौन थे? तो उसके पिता थे जेबी बुसेंगल्ट। कौन थे? जेबी बुसेंगल्ट थे। सो गाइज आज हमने आपको क्वेश्चन बताया तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। अब चलते हैं और भी ज़्यादा क्वेश्चन आपको बताते हैं। उससे पहले आपसे यही कहूँगा कि चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा गया है, जिसमें पूछा जाता है कि एनल्स ऑफ एग्रीकल्चर बुक किसने लिखी। तो annals of agriculture books Arthur Young ने लिखी है। और ध्यान दीजिएगा ये सारे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि हॉर्स होइंग हस्बेंड्री किसने लिखी। तो ये लिखे थे जेथ्रो टूल ने लिखा था। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि सॉइल फर्टिलिटी एंड फर्टिलाइजर किसने लिखा। तो ये लिखा गया था टेस्डल एट ऑल द्वारा लिखा गया था। सो गाइस आज हमने आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Soil Science के क्वेश्चन करा दिए हैं, जो कि आपके T D P G college, UPCATET, B H U, I C A R, JET agriculture और बहुत सारी एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट video में और एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब।